नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं aunindyo chakravarty. GST के चार साल पूरे हो गए हैं और मैं इसको गलत शलत टैक्स कहता हूं। क्यों कहता हूं? क्योंकि इसमें जितने भी वादे किए गए हैं सब के सब गलत निकले। सबसे पहला वादा हमको से क्या किया गया था? हमें बताया गया था कि GST लागू होते ही हमारे देश की जो आर्थिक विकास दर है उसमें दो प्रतिशत का इजाफा हो जाएगा। यानी कि अगर आर्थिक विकास दर आठ प्रतिशत है तो GST के बाद वो दस प्रतिशत हो गया जाएगा। लेकिन हुआ क्या, आप देखिए हुआ क्या, और मैं कुछ आंकड़े आपको बताता हूं, देखकर बता रहा हूं क्योंकि ताकि गलत ना हो। दो हज़ार पंद्रह सोलह में, यानी कि GST लागू होने से दो साल पहले, हमारी आर्थिक विकास दर थी आठ परसेंट। आठ परसेंट हमारे देश की आर्थिक विकास दर, यानी कि GDP ग्रोथ रेट। दो हज़ार सोलह सत्रह में बिल्कुल GST लागू होने के कुछ दिन पहले, कुछ महीनों पहले आर्थिक विकास दर बढ़ गया, आठ दशमलव तीन प्रतिशत के आसपास पहुंच गया। यानी कि GST लागू होने के बाद, चलिए एक साल छोड़ दीजिए, एक साल बाद, एक साल के बाद कम से कम दस प्रतिशत जाना, साढ़े दस प्रतिशत पे जाना चाहिए, दस प्रतिशत पे तो जाना ही चाहिए था। लेकिन क्या हुआ, दो हज़ार सत्रह अट्ठारह में जब जुलाई से GST लागू हुआ तो लास्ट के जो नौ महीने हैं वो GST वाला है और उससे पहले GST नहीं लगा है, और आर्थिक विकास दर छह दशमलव आठ प्रतिशत पे गिर गया। ठीक है, आठ दशमलव तीन से छह दशमलव आठ पर। दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस, दो साल अब लग गए हैं, दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस में ये गिरकर साढ़े छह प्रतिशत पे उतर गया और भी नीचे चला गया। और फिर दो हज़ार उन्नीस बीस, और याद रखिए ये सब कोविड से पहले का है, दो हज़ार उन्नीस बीस में आर्थिक विकास दर कहाँ गया, चार प्रतिशत, यानी कि आठ दशमलव आठ प्रतिशत जो दो हज़ार पंद्रह सोलह में था और आठ दशमलव तीन के आसपास जो दो हज़ार सोलह सत्रह में था GST लागू होने से पहले, उसका आधा हो गया जी विकास दर GST लागू करने के बाद। और खैर हम कोविड के साल को आप छोड़ दीजिए क्योंकि उसमें GST का कोई लेना देना नहीं, कोविड के चलते तो हमारे देश में महामंदी आई है, विकास दर नेगेटिव पे पहुंच गया है। अच्छा, ये था पहली बात। दूसरा वादा क्या था? दूसरा वादा ये था कि GST देने के बाद, GST लागू होने के बाद जितने भी व्यापारी टैक्स की चोरी करते हैं वो सब, सब के सबको अब GST देना पड़ेगा। और इससे क्या होगा कि ज़्यादा लोग टैक्स नेट में आएंगे, ज़्यादा लोगों को GST देना पड़ेगा और जो लोग टैक्स ईमानदारी से भरते हैं उनको फ़ायदा होगा, जो व्यापारी ईमानदारी से काम करते हैं उनको फ़ायदा होगा और ये टैक्स की जो चोरी है वो ख़त्म हो जाएगा। और इससे एक और चीज़ होगा, इससे देश में जो कुल GST से पैसा आता है, ये जो सेल्स टैक्स वगैरह से पैसा आता है, वो बढ़ जाएगा, सरकार के हाथ में पैसे आ जाएंगे और फिर वो खर्च कर पाएगी हम पे। खैर, हुआ क्या, फिर से मैं आंकड़े आपको बताता हूँ। दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस, याद रखिएगा 2017 के जुलाई में ये GST लागू हुआ, तो 18-19 पहला साल है जब पूरा का पूरा GST. बजट में कहा गया कि कितना GST का कलेक्शन होगा, क्योंकि इसी के बेसिस पे कहा जा रहा है कि GST अच्छा है। बजट में हमें बताया गया कि GST का कुल कलेक्शन होगा लगभग सात लाख चवालीस करोड़ रुपए के आसपास, ठीक है। और ये उस वक्त जो समझा जा रहा था GDP होगा उसका चार प्रतिशत, यानी कि GST GDP का चार प्रतिशत के आसपास आ, सरकार को मिलेगा। लेकिन जब सा, साल के अंत तक देखा गया कि कितने पैसे आए, तो GST से सिर्फ पाँच लाख बयासी करोड़ रुपए के आसपास आए, पाँच लाख बयासी हजार करोड़ के आसपास आए, और वो GDP का तीन दशमलव एक प्रतिशत निकला। चार प्रतिशत सोचा गया था, आया तीन दशमलव एक प्रतिशत। अब अगले साल बजट में सोचा गया कि चलिए हो नहीं रहा है, चार प्रतिशत नहीं आ सकता, तो हम अपना जो लक्ष्य है, हमारी जो आकांक्षा है GST मिलने का, जो हम एस्टिमेट बना रहे हैं, उसको भी कम कर देते हैं। तो एस्टिमेट को कर दिया गया छः लाख तिरसठ हजार करोड़ रुपए, छः लाख तिरसठ हजार करोड़ रुपए। और अब कहा गया कि ये GDP का तीन दशमलव दो प्रतिशत के आसपास हमारे हाथ में पैसा आएगा, ठीक है, क्योंकि तीन दशमलव एक आया था, थोड़ा सा बढ़ा के तीन दशमलव दो। तो अब देखिए कि आप थोड़ा सा सरकार ने सोचा कि आप थोड़ा सा रियलिस्टिक प्रोजेक्शन किया जाए। आया कितना? आया छह लाख करोड़ से भी कम, पांच लाख निन्यानवे हजार करोड़ के आसपास आया। हाँ, ये कोविड से पहले की बात कर रहा हूं मैं। और GDP के तुलना में कितना? 2.9 परसेंट, यानी कि तीन प्रतिशत से भी कम। कहां सोचा गया था चार प्रतिशत आएगा GDP का, उसके जगह तीन प्रतिशत से कम आएगा। कहां दो हज़ार सत्रह अठारह उन्नीस में टारगेट लगाया गया था सात लाख चवालीस हजार करोड़ का, दो हज़ार उन्नीस बीस में भी कोविड से पहले छह लाख करोड़ तक भी ये GST नहीं पहुंचा। और इक्कीस बाईस में खैर कोविड से पहले जो एक अनुमान लगाया गया था उसमें कहा गया था कि अब सात लाख के करोड़, छह लाख नब्बे हजार करोड़ के आसपास GST हमारे हाथ में आएगा। उसके बाद कोविड आ गया, लॉकडाउन हो गया, तो कितना आया? पाँच लाख पंद्रह हजार करोड़। और उसमें भी तीन दशमलव एक प्रतिशत GDP का अनुमान लगाया गया था और कोविड के चलते वो दो दशमलव छह प्रतिशत पर गिर गया। तो आप देखिए कि जो भी कहा गया था कि इससे सरकार के हाथ में ज़्यादा टैक्स आएगा, ज़्यादा लोग टैक्स देंगे और इतना अनुमान से हमारे पास टैक्स आएगा कि हम राज्यों को बहुत सारा टैक्स बांट देंगे, ये सब कुछ नहीं हुआ, लगातार ये गिरता रहा। खैर ये तो हुए आंकड़ों की बात है, ठीक है। आंकड़े एक तरफ है, आंकड़ों से साफ है कि GST फेलियर है, लेकिन GST साथ में दो चीज है। एक है ये गरीबों के खिलाफ है दूसरा, ये लोकतंत्र के खिलाफ है। क्यों मैं कह रहा हूं? सबसे पहली बात है, गरीबों की बात करता हूं। देखिए, जब आ, अगर आपके आप एक कोई छोटा मोटा ऑफिस चलाते हैं, छोटा दुकान चलाते हैं, पहले क्या होता था, आप किसी कारपेंटर को बुलाते थे, छोटे कारपेंटर को, कारपेंटर को बोलते थे कि इधर शेल्फ बना दो, ये टेबल बना दो, और वो कारपेंटर टैक्स नहीं देता था। गरीब आदमी होता था, हाँ, कि बहुत कम मार्जिन पे काम करता था, टैक्स नहीं देता था। अब क्या हुआ कि अगर वो GST रजिस्टर नहीं करेगा, हाँ, उसको काम नहीं मिलेगा। अर्थशास्त्री कहते हैं, जैसे कि मालिनी चक्रवर्ती अर्थशास्त्री जो हैं, उन्होंने एक इस पर काफ़ी सारा शोध किया है। उनका कहना है कि देखिए, कहीं कहीं पे तो चाय वाला जो ऑफिस के सामने चाय वाला है, वो भी आ, उसका भी बिजनेस चला गया। क्यों? क्योंकि जो ऑफिस या कंपनी को इनपुट क्रेडिट मिलता था, वो जो सामने चाय वाला का दुकान है उससे चाय लेने से फायदा नहीं, इससे अच्छा है वो चाय का वेंडिंग मशीन उन्होंने ऑफिस में लगा दिया, क्योंकि इनपुट क्रेडिट मिलने के लिए उनको GST रजिस्टर्ड वेंडर ही चाहिए, जो GST देने वाला वेंडर है वही चाहिए। और इससे क्या हुआ, छोटे जो वेंडर है उनको GST रजिस्टर करना पड़ रहा है, उनका थ्रेशोल्ड GST लिमिट से कम भी हो तो भी काम मिलने के लिए उनको GST रजिस्टर करना पड़ रहा है। अगर वो नहीं करते हैं तो क्या हो रहा है, उनको और भी डिस्काउंट और भी रिबेट देना पड़ रहा है, क्योंकि जो खरीद रहा है बड़ा कंपनी, वो कह रहा है कि देखिए आपका GST रजिस्ट्रेशन नहीं है, GST का इनपुट क्रेडिट मुझे नहीं मिलेगा, तो सस्ते में दोगे तो मैं दे सकता हूँ। इसलिए जो इतने भी छोटी कंपनियां हैं, GST आने के बाद उनका एक तरीके से बहुत बुरा हाल हुआ है। और इससे क्या हुआ है कि हम जानते हैं अनऑर्गेनाइज सेक्टर जिसको कहते हैं, छोटे उद्योग जो हैं, वहां पर 80% से ज़्यादा हमारे देश के लोग काम करते हैं, इनके काम चले गए हैं। और जो ऑर्गेनाइज सेक्टर है, बड़ी कंपनियां हैं, उनको फायदा हुआ है, मार्केट शेयर उनके अंडर आ गया है। इसलिए GST से जो इनइक्वालिटी है, असमानता है, वो बढ़ी है। एक और कारण है जिससे मैं कहता हूं कि ये लोकतंत्र के खिलाफ है। किसी भी राज्य सरकार के पास अपने टैक्स लगाने का हक होना चाहिए। वो अगर चाहे तो वो गाड़ी पर ज़्यादा टैक्स लगा सकती है, वो कह सकती है जो लोग एसी खरीदते हैं वो अमीर है, इनके ऊपर हम ज़्यादा टैक्स लगाएंगे। वो कहीं कहीं पे टैक्स कम कर सकती है, चाहती है तो अपने उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए। लेकिन GST के अंडर क्या होता है, कुछ नहीं, हर, हर एक राज्य में वही एक ही टैक्स लग सकता है और वो आप GST काउंसिल में जाकर ही आप उसको बदलवा सकते हैं। तो हर एक राज्य जब अलग-अलग तरीके के पार्टी को वोट देता है, उनको कहता है कि अच्छा इनका एजेंडा ये है, ये अच्छे लोग हैं, इनको वोट दे रहे हैं, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकते क्योंकि टैक्स उठाने का जो जिम्मा है वो सारा सेंट्रल हो चुका है, वो सेंट्रलाइज हो चुका है। इससे जिसको कहा जाता है कि राज्यों का जो इंडिपेंडेंस है वो बुरी तरीके से इस पर आघात हुआ है और इसलिए ये लोकतंत्र के भी खिलाफ है, गरीबों के खिलाफ है, लोकतंत्र के खिलाफ है और जैसे आंकड़े बताते हैं इकोनॉमी के लिए भी बुरा है GST. ये गलत शलत टैक्स है। आज का एपिसोड यहीं तक।